हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि YouTube का अकाउंट हम किस तरीके से क्रिएट करेंगे। ओके, लास्ट टाइम जो मैंने आपको बताया था कि YouTube के लिए हम जीमेल अकाउंट किस तरीके से क्रिएट करते हैं, तो वो होने के बाद अब मैं बताऊंगा कि YouTube पे हम किस तरीके से वही ईमेल आईडी का, वही जीमेल आईडी का हम यूज़ करके अकाउंट बनाएंगे। तो इसके लिए सबसे पहले गूगल पे जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे W W W dot YouTube dot com. Okay, जब ये होने के बाद इसको हम इंटर की इंटर दबा देंगे। इंटर करने के बाद पेज कुछ इस तरीके से खुलेगा। तो यहाँ पे साइड में आप देखेंगे, यहाँ पे मैं ऑलरेडी दूसरे ईमेल जीमेल आईडी से लॉगिन हूँ, इसलिए यहाँ पे ये लिख के आ रहा है। तो आप सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखेंगे कि वो ईमेल आईडी है कि नहीं है। नहीं है तो यहाँ पे ऐड अकाउंट लिख के आएगा, तो ऐड अकाउंट पे क्लिक करेंगे। तो ऐड अकाउंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से यहाँ पे आपसे ईमेल आईडी मांगेगा। तो जो ईमेल आईडी हमने जो बनाए थे लास्ट टाइम, वही ईमेल आईडी यहाँ पे हम लिखेंगे। यानी जो बनाए थे हमने techno members one at Gmail dot com हमने बनाए थे, तो वो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। ये होने के बाद हम इसको नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद हमसे ये पासवर्ड मांगेगा, जो हमने पासवर्ड उसमें डाले थे वही पासवर्ड यहाँ पे हम डालेंगे और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। तो जब हम इस पर क्लिक कर देंगे तो हमारा यूट्यूब पेज फिर से खुल जाएगा उस जीमेल आईडी से। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे कोने में वो लोगो भी आ गया है जो हमने उसमें सेट किए थे। अब यहाँ पे हम क्लिक करेंगे क्रिएटर स्टूडियो में, तो यहाँ पे लिख के आएगा you must create a channel to upload video. तो यहाँ पे लिखा हुआ है क्रिएट अ चैनल। तो सबसे पहले हम क्रिएट चैनल करेंगे, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिख के आएगा यूज़ यूट्यूब एज। तो यहाँ पे हम देखेंगे तो यहाँ पे Techno Members करके ऑटोमेटिकली यहाँ पे लिख के आ गया जो हमने क्रिएट किए थे यूट्यूब के लिए जीमेल अकाउंट से। तो यहाँ पे हम डायरेक्टली यहाँ पे क्रिएट चैनल पे क्लिक करेंगे। जब क्रिएट चैनल पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा पेज कुछ इस तरीके से खुलेगा। तो यहाँ पे हम जाएंगे अपलोड डिफ़ॉल्ट में। तो अपलोड डिफ़ॉल्ट में क्या आएगा कि यहाँ पे प्राइवेसी में पब्लिक है ये वो रहने देंगे। यहाँ पे लाइसेंस में देख दिख रहा होगा आपको कि स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस है। तो जब यहाँ पे आपको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दो ऑप्शन आएगा, क्रिएटिव कॉमन और स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस। तो आप स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस ही रखें कि आपका ये कोई यूज़ ना कर पाए। फिर वहाँ पे कैटेगरी है, कैटेगरी में आप जाएंगे, आप जिस कैटेगरी का बनाना चाहते हैं उस कैटेगरी में आपको क्लिक करना रहेगा। तो हमने Techno Members बनाए यानी कि टेक्नोलॉजी के रिलेटेड है, तो यहाँ पे साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे क्लिक कर देंगे। तो ये हमारा हम, तो ये हमारा कैटेगरी भी बन गया। यहाँ पे टाइटल है, डिस्क्रिप्शन है। डिस्क्रिप्शन में हम क्या करेंगे, हैशटैग करके हमारा चैनल का नाम डाल देंगे, ताकि जब भी हम कोई कमेंट करें और हैशटैग डाल के Techno Members डाले तो जो कोई भी उस पर क्लिक करेगा तो डायरेक्टली हमारे वो चैनल पे पहुंच जाएगा, इसलिए हम ये कर देंगे। यहाँ पे टैक्स आ गया, टैक्स पे भी हम लिख देंगे एक ऐसा टैक्स जो हर एक वीडियो में रहे, तो हमारा चैनल का नाम ही लिख देंगे टैक्स में Techno Members करके। ये हो गया।
उसके बाद यहाँ पे आएगा वीडियो लैंग्वेज पे, तो हम वीडियो लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लेंगे। तो जैसे हम वीडियो बना रहे हैं हिंदी में, तो वीडियो लैंग्वेज में भी हम हिंदी सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे 194 अदर लैंग्वेजेस है, तो यहाँ पे आप सर्च करके यहाँ पे लिखेंगे हिंदी, तो ये हिंदी यहाँ पे आ जाएगा और इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे। ये होने के बाद हम यहाँ पे आके इसको सेव कर लेंगे। तो ये सेव हो चुका है हमारा। तो अब हम जाएंगे ब्रांडिंग में। तो ब्रांडिंग में जाएंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है ऐड अ वाटर मार्क, यानी कि वाटर मार्क के जैसा हमारा जो ब्रांड जो है, यानी कि जो हमारा जो लोगो है वो दिख के आएगा जो हमने बना के रखे हैं। तो यहाँ पे हम सेट कर सकते हैं, वो पूरा इंटायर वीडियो में भी सेट हो सकता है, कहीं पे भी अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं उसको। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे ऐड अ वाटर मार्क पे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है चूज़ फाइल, तो उस पर हम क्लिक करेंगे और फिर हम जाएंगे फाइल में, और जो हमने एडिट किए थे अपना लोगो यूट्यूब के लिए, वही लोगो को हम इसमें सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे वो वाला लोगो है, उसको हम सेलेक्ट कर दिए। अब इसको हम यहाँ पे सेव कर देंगे। तो सेव होते ही यहाँ पे दिखा देगा कि your, your uploaded watermark ये रहेगा, ऐसा रहेगा। तो फिर हम इसको सेव कर लेंगे। अब सेव करने के बाद भी यहाँ पे एक ऑप्शन आता है डिस्प्ले टाइम, यानी कस्टम स्टार्ट टाइम। हम यहाँ पे बना सकते हैं कि कितने टाइम के बाद हमारा ये ब्रांडिंग दिखेगा। तो जब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे तीन ऑप्शन आता है, एंड ऑफ वीडियो यानी कि वीडियो के एंड में आएगा वो ब्रांडिंग अपना, दूसरा है कस्टम स्टार्ट टाइम, यहाँ पे आप टाइम अपना सेट कर सकते हैं कि कब आना चाहिए, और तीसरा है इंटायर वीडियो। तो क्या करेंगे हम कि इंटायर वीडियो पे हम क्लिक करेंगे ताकि वो पूरे वीडियो में वो ब्रांडिंग हमारा रहे। तो हमने इसको इंटायर वीडियो पे कर दी और इसको कर देंगे हम अपडेट। तो ये अपडेट हो गया है हमारा। अब उसके बाद हम जाएंगे एडवांस सेटिंग में। तो एडवांस में जाके हमें यहाँ पे आता है कंट्री, कंट्री में ऑटोमेटिकली यहाँ पे इंडिया लिखा हुआ है। चैनल कीवर्ड का ऑप्शन आता है। तो अब हम डालेंगे चैनल कीवर्ड। तो चैनल कीवर्ड यानी कि जिस टॉपिक के अकॉर्डिंग हमारा जो चैनल है उसका हम कीवर्ड डालेंगे ताकि जो भी कोई सर्च करे तो हमारा सर्च रैंक में आए, यूट्यूब को मालूम पड़े कि हम क्या किस टॉपिक पे बनाना चाहते हैं, ये जो चैनल है वो किस बेस पे है, वो हम यहाँ पे चैनल कीवर्ड्स में लिखेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे लिख देता हूँ मैं यहाँ पे यूट्यूब, यानी कि यूट्यूब रिलेटेड मैं वीडियो बनाऊँगा जो अभी भी बना रहा हूँ मैं। दूसरा हम लिख देंगे यहाँ पे Techno members की कोई भी सर्च करे तो हमारा ये सर्च लिस्ट में आ जाए Techno members, और कुछ भी लिख सकते हैं। और दूसरा मैं लिख देता हूँ यहाँ पे टेक्निकल वीडियोस करके। तो ये सब कीवर्ड्स होते हैं जो सर्च लिस्ट में आता है। तो आप अच्छे से अच्छा कीवर्ड्स लेकर यहाँ पे लिख सकते हैं। और अनबॉक्सिंग हो गया किसी भी चीज़ की, तो वो होने के बाद उसको नीचे आएंगे, जैसा है वैसे ही रहने देंगे। और नीचे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है सब्सक्राइबर्स काउंट, तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि display the number of people subscribe to my channel. तो यहाँ पे जितने भी सब्सक्राइब करेंगे वहाँ पे दूसरों को दिखेगा, लेकिन अभी हमने नया चैनल खोले हैं, यहाँ पे अभी हमने हमारा एक भी सब्सक्राइबर नहीं है और बहुत कम है, तो यहाँ पे डू नॉट डिस्प्ले पे कर देंगे ताकि किसी को दिखे ना। जब हमारा ज़्यादा हो जाएगा सब्सक्राइबर तो हम शो करेंगे। तो ये होने के बाद हम इसे सेव कर लेंगे और सेव कर, करने के बाद हम फिर जाते हैं इसमें अपने डैशबोर्ड पे। तो डैशबोर्ड हमारा इस तरीके से दिखेगा। तो ये हमारा यूट्यूब का चैनल अकाउंट क्रिएट हो चुका है Techno members के नाम पे। तो अभी यहाँ पे ज़ीरो व्यूज़ दिखा रहा है, ज़ीरो सब्सक्राइबर दिखा रहा है, क्योंकि अभी हमने एक भी वीडियो अपलोड नहीं किया है, ना सब्सक्राइबर बढ़ा है। तो मैंने सिर्फ अब आपको बताया कि किस तरीके से हम चैनल क्रिएट करेंगे यूट्यूब के लिए। तो आगे भी आपको मैं बताऊंगा कि वीडियो हम किस तरीके से अपलोड करेंगे यूट्यूब पे, तो वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। तो आप इस वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और Techno Members के मेंबर्स बनने के लिए सिंपली सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कर दे और बेल आइकन को दबा दे, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले और आप मेरी वीडियो को सबसे पहले देख सके। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।